हेलो बच्चों, आप सब कैसे हो? मैं हूँ Shaily Sharma, आपकी टीचर और आपकी सबसे अच्छी दोस्त। क्या आप जानते हो आज हम कौन सी कहानी सुनेंगे?
तो बच्चों, आज की कहानी का नाम है गांव वाला चूहा और शहर वाला चूहा। बच्चों, क्या आप जानते हो कि हमारी तरह चूहे भी आपस में दोस्त होते हैं? तो ये कहानी दो दोस्तों की है। एक समय की बात है, दो चूहे बड़े ही अच्छे दोस्त थे। उनके नाम थे जैरी और बैरी। परंतु वो दोनों जब बड़े हुए तो एक चूहा गांव में रहने लगा और एक शहर में। परंतु दोनों एक दूसरे को हमेशा याद करते रहते थे। एक बार शहरी चूहे को सफाई करते समय अलमारी में अपने गांव वाले दोस्त की एक फ़ोटो मिली, तो उसने सोचा कि चलो क्यों ना मैं जाकर अपने दोस्त से मिलूं। यही सोचकर वह एक दिन अचानक अपने दोस्त से मिलने उसके गांव पहुंच गया। जब वह गांव में पहुंचा तो अपने दोस्त के घर जाने के रास्ते में उसे कई सारे जानवर जैसे गाय, भैंस, बकरी आदि दिखाई दिए। तो उसने सोचा, छी, इन जानवरों से तो कितनी गंदी बदबू आ रही है। उसने सोचा कि बस जल्दी से मैं किसी तरह अपने दोस्त के घर पहुंच जाऊं। और वह जैसे ही अपने दोस्त के घर पहुंचा तो उसको देखकर दोस्त बहुत खुश हुआ, क्योंकि दोनों बहुत समय बाद मिले थे। बच्चों, आपको भी अपने पुराने दोस्तों से मिलने पर खुशी होती है ना? तो ऐसे ही वो दोनों दोस्त भी बहुत खुश थे। दोनों ने बहुत सारी बातें की। दोनों ने मिलकर अपने बचपन की बातें की और देखते ही देखते समय का पता ही नहीं चला। फिर बैरी ने अपने दोस्त जैरी से कहा कि तुम इतना लंबा सफ़र करके आए हो, इसलिए अब तुम थक गए होगे, तो अब तुम्हें मुंह हाथ धोकर आराम करना चाहिए और तब तक मैं तुम्हारे खाने के लिए कुछ लाता हूँ। फिर दोनों ने ऐसा ही किया। जब शहरी चूहा जैरी मुंह हाथ धो रहा था तो उसने देखा कि टंकी का पानी खत्म हो गया, तो उसे बहुत गुस्सा आया। उसने सोचा, अरे यहाँ तो कितना कम पानी है, मेरे शहर में तो कितना ज़्यादा पानी है। जब तक गांव वाले चूहे बैरी ने खाना तैयार कर लिया। उसने अपने दोस्त को मीठे मीठे शकरकंदी, ताज़े फल, ताज़ा दूध परोसा, परंतु शहरी चूहे को तो कुछ भी अच्छा नहीं लगा। उसने कहा, अरे छी, ये कितना बेस्वाद खाना है, मेरे शहर में तो बहुत ही स्वादिष्ट खाना मिलता है। फिर शहरी चूहे ने गांव वाले चूहे से कहा कि जब तुम मेरे शहर आओगे तो मैं तुम्हें बहुत ही टेस्टी टेस्टी खाना खिलाऊंगा। और फिर थोड़ी देर बाद दोनों खेत में घूमने चले गए।
तो जैरी ने कहा कि अरे वाह, हवा तो बड़ी ताज़ी है और खुशबू भी बड़ी अच्छी आ रही है। परंतु चलते चलते वो दोनों एक कचरे के ढेर के पास जा पहुँचे। तो शहरी चूहा कहने लगा, अरे अरे, कितनी गंदी बदबू आ रही है, मैं तो यहाँ एक पल भी नहीं रुक सकता। तुम इतनी गंदी जगह में कैसे रहते हो? मुझे तुम्हारा रहने का तरीका बिल्कुल पसंद नहीं आया। शहरी चूहे ने कहा कि तुम मेरे साथ मेरे शहर चलो, मैं तुम्हें cheese, pasta, pizza, burger, ice cream, cake, सब टेस्टी टेस्टी चीज़ें खिलाऊंगा। मेरे शहर में तो बहुत सफाई है। तो गांव वाला चूहा बैरी बोला, अरे वाह, फिर तो मैं तुम्हारा शहर देखने ज़रूर आऊँगा। फिर अगले दिन शहरी चूहा अपने घर वापस चला गया। कुछ दिनों बाद गांव वाले चूहे को अपने शहर वाले दोस्त की याद आई तो उसने सोचा कि क्यों ना मैं अपने दोस्त से मिलकर आऊं। तो गांव वाला चूहा जैसे ही शहर पहुंचा तो वह शहर पहुंचकर ऊंची ऊंची बिल्डिंग्स, गाड़ियां, दुकानें, ये सब देखकर बहुत खुश हुआ और एक बार तो वह गाड़ी के नीचे आने से भी बचा। जब वह अपने दोस्त के घर पहुंचा तो दोनों ने मिलकर बहुत बातें की और दोनों बहुत खुश हुए। थोड़ी देर बातें करने के बाद शहरी चूहे ने कहा, चलो अब अपन कुछ खाते हैं। गांव वाले चूहे बैरी को तो बहुत पहले से ही खाने की खुशबू आ रही थी, तो वो दोनों मुंह हाथ धोकर खाने की टेबल पर पहुंचे। गांव वाला चूहा तो खाना खाने के लिए बहुत ही उतावला था। शहरी चूहे ने उससे कहा कि मेरे दोस्त, यहाँ बहुत सारी टेस्टी टेस्टी चीज़ें हैं, चीज़, पास्ता, दूध, toast, bread, peanut, cake, fruits. ये सब देखकर गांव वाला चूहा तो बहुत खुश हुआ। वह सोचने लगा कि ये सब कितना अच्छा है, क्यों ना मैं भी यहीं रह जाऊं। तभी चूहों को खाने की टेबल के ऊपर चढ़ा देखकर घर का नौकर वहां आया और उसने उन दोनों चूहों को डंडे से मारकर भगा दिया। अब दोनों बेचारे जैरी और बैरी डरकर भाग गए, परंतु उन्हें बहुत जोरों की भूख लगी थी। फिर उन्होंने सोचा कि चलो कहीं बाहर कुछ खाकर आते हैं। तो फिर वो दोनों एक डिपार्टमेंटल स्टोर में घुस गए। डिपार्टमेंटल स्टोर में हर तरह का खाने का सामान था।
वहाँ cake, burger, pizza, cheese, chips, juice, हर तरह की चीज़ें थीं। गांव वाला चूहा बैरी ये सब देखकर बहुत खुश हुआ और तभी अचानक वहाँ एक बिल्ली आ गई। बिल्ली दोनों चूहों को देखकर उनके पीछे हमला करने के लिए भागी। तभी दोनों चूहे बड़ी मुश्किल से जान बचाकर डिपार्टमेंटल स्टोर के स्टोर रूम में जाकर छुप गए। तभी गांव वाले चूहे बैरी की नज़र एक पिंजरे पर पड़ी तो उसने शहर वाले चूहे जेरी से पूछा कि ये क्या है? तो शहर वाला चूहा बोला कि यह चूहा पकड़ने का पिंजरा है। अगर तुम इसके अंदर रखी चीज़ को पकड़ोगे तो ये तुम्हें पकड़ लेगा और फिर तुम कभी भी इससे बाहर नहीं आ सकोगे। यह सुनकर तो गांव वाला चूहा बोला, मुझे तो यह सब देखकर और सुनकर अब हार्ट अटैक आने वाला है। यह सब बहुत ज़्यादा है। बहुत दौड़ भाग कर ली हमने और खाने को भी अभी तक कुछ भी नहीं मिला। इस तरह भाग भाग कर और डर डर कर मैं नहीं रह सकता। अब गांव वाला चूहा बोला कि मैं तो अपने घर वापस जा रहा हूँ। वहाँ कितनी शांति है। मैं अपने घर में कितना खुश था। तब शहरी चूहा जेरी बहुत शर्मिंदा हुआ, क्योंकि वह अपने दोस्त को कुछ भी नहीं खिला पाया। तो बच्चों, मोरल ऑफ the story ये है कि हमें जो भी मिला है हमें उसी में खुश रहना चाहिए। हमें कभी किसी दूसरे का मुकाबला नहीं करना चाहिए।
तो बच्चों, आपको आज की कहानी कैसी लगी? मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और इस कहानी के बारे में अपने फ्रेंड्स को भी ज़रूर बताना। Okay, bye bye, take care.